बच्चों, स्वागत है आपका master mantra youtube channel पर। मेरा नाम है ravikant singh और आज की वीडियो में हम लोग CLASS 7 Rainbow का lesson 17 का EXERCISE यानी कि QUESTION ANSWER करने वाले हैं। तो जिसमें पहला क्वेश्चन है जिसमें नीचे दिए हुए क्वेश्चंस के आपको आंसर देने हैं। तो वीडियो को अभी आप लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आगे के क्लास के और पिछले सभी चैप्टर के वीडियोस आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें। पहला क्वेश्चन है what is the poem about. ठीक है, ये जो पोएम है वह किस चीज़ के बारे में है, तो इसका आंसर लिख लेंगे आप। The poem is about the poet's love for nature and all things around him. यह पोएम है पोएट के लव के बारे में, पोएट के प्यार के बारे में। किसके प्यार के बारे में? नेचर, यानी कि इस प्रकृति से पोएट प्यार करता है और उसके चारों तरफ जो भी चीज़ें हैं उससे प्रेम करता है। इसी के बारे में पोएट ने इस कविता में, इस पोएम में लिखा है। अगला है how does the poet express his love for nature in the first stanza. पहले स्टैंजा में पोएट ने, जो कवि है, उसने अपना नेचर के प्रति, प्रकृति के प्रति अपना प्यार कैसे एक्सप्रेस किया है, कैसे व्यक्त किया है, तो इसका आंसर आप लिख लेंगे। The poet says that he loves the sounds produced by birds and the sounds made by puppies. ठीक है, पोएट कह रहा है कि उसको जो, जो बर्ड्स हैं, जो चिड़िया हैं, जो साउंड प्रोड्यूस करती हैं, जो चहचहाती हैं, जो बोलती हैं, वो साउंड उसको बहुत अच्छी लगती है। और जो पपीज यानी कुत्ते के बच्चे, जो पिल्ले होते हैं, उनके साउंड यानी उनके बोलने का जो साउंड है वो उनको, उसको बहुत अच्छा लगता है। Early in the morning just after they are born, यानी कि सुबह सुबह और जैसे ही वो पैदा होते हैं, यानी सुबह सुबह जब चिड़िया चहचहाती है तो उनका साउंड, और बच्चे जैसे ही पैदा होते हैं कुत्ते के यानी पपीज़ पिल्ले, तो उनका जो जैसे ही वो बॉर्न होते हैं, जैसे पैदा होते हैं, तो उनका जो साउंड होता है वो पोएट को बहुत अच्छा लगता है। इसी प्रकार उसने अपना जो एक्सप्रेशन दिया है कि वह नेचर को लव करता है। ठीक है, तो अगर आपको ये चीज़ लिखने में दिक्कत हो रही है, इसको आप अपनी कॉपी में लिख लेंगे। अगर लिखने में कोई भी समस्या हो रही होगी तो आप वीडियो को पॉज कर लेंगे और उसको अपनी कॉपी में लिखते चलेंगे। मैं आपको क्वेश्चन का भी hindi meaning बताते चल रहा हूँ, उसके साथ आंसर भी बताते चलूँगा और आंसर का भी hindi meaning साथ में बताते हुए चलूँगा। अगला क्वेश्चन है which shade does the poet love during rain. ठीक है, बारिश के समय पोएट को कौन सा शेड सबसे ज़्यादा पसंद है, पोएट को कौन सा शेड पसंद है। The poet loves all the shades of the grey during the rain, यानी शेड्स ऑफ ग्रे जो भी, जब बारिश होती है तो जो भी बादल भूरे कलर का, ग्रे कलर का हो जाता है, चाहे वो डार्क ग्रे हो, चाहे लाइट ग्रे हो, चाहे मीडियम में हो, तो जितने ग्रे के शेड्स हैं, जितने उसके छाया है कह सकते हैं, वो सभी पोएट को क्या है, पसंद है। What are the things that the poet loves at night, रात की वो कौन सी चीज़ें हैं जिसको पोएट बहुत ही ज़्यादा पसंद करता है या फिर पसंद करता है। तो इसका आंसर लिख लेंगे, poet loves the sound made by crickets and other creatures that are active during night. Poet जो है क्रिकेट, क्रिकेट का मतलब झिंगुर, जो झिंगुर के साउंड होते हैं, झिंगुर की जो आवाज़ होती है वह उसको बहुत पसंद है। और उसके साथ साथ जो भी जीव जंतु रात में एक्टिव रहते हैं, रात में जो चरते हैं, जिसको रात्रिचर कह सकते हैं, वो भी जैसी आवाज़ें करते हैं, वो सभी चीज़ें पोएट को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। अगला है list the things whose sounds are enjoyed by the poet. उन चीज़ों को आपको लिस्ट बनानी है, लिखना है, जिनके साउंड को पोएट बहुत ही ज़्यादा क्या करता है, पसंद करता है। तो इसका आंसर लिख लेंगे, the poet likes the sounds of, poet को किन किन चीज़ों की साउंड पसंद है, puppies after they are born, पिल्लों की आवाज़ जब वो पैदा होते हैं वो आवाज़ पोएट को बहुत ज़्यादा पसंद है। वाइंड ब्लोइंग थ्रू ट्रीज, जो हवा की सरसराहट है, हवा जब पेड़ों के बीच से गुजरती है तो वो आवाज़ पोएट को बहुत ज़्यादा पसंद है। वेव्स अपॉन द सैंड, जो लहरें हैं वह जब बालू पर यानी किनारे पर जो बालू होता है उस पर जब पड़ती है तो उसकी आवाज़ पोएट को बहुत ज़्यादा पसंद है। Crickets and other night creatures, झिंगुरों की और रात में जो भी क्रिएचर्स घूमते हैं जीव जंतु बाहर, उनकी आवाज़ पोएट को बहुत ज़्यादा पसंद है और लगभग सभी लोगों को पसंद आती है, मुझे भी बहुत पसंद है ये सारी चीज़ें। अगला है whom does the poet thank when he lay down to sleep. जब पोएट सोने जाता है, सोने के लिए लेटता है, तो वह किसको थैंक यू बोलता है। तो इसका आंसर लिख लेंगे, the poet thank the Lord when he lay down to sleep. Poet जो है, जो कवि, जब वह सोने जाता है, लेटता है, तो वह थैंक करता है, धन्यवाद देता है भगवान को, अपने लॉर्ड को, स्वामी को। अगला है word power, read the poem carefully and match the sense in column A with the connecting function of और एक्टिविटी इन कॉलम बी। ठीक है, ये जो वर्ड्स हैं इनका क्या सेंस को आपको जो कॉलम बी में क्या करना है, मैच कराना है एरो के माध्यम से तीर बनाकर। तो आप अपनी बुक में मार्क कर सकते हैं या अपनी कॉपी में इसको लिख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि इस चैप्टर के सभी क्वेश्चंस आपने अपनी कॉपी में लिख लिए होंगे या बुक में टिक कर लिए होंगे। और अगर कोई क्वेश्चन आप नहीं लिख पाए तो वीडियो को पीछे ले जाकर वो आप लिख लेंगे। तो अगर ये वीडियो आपको ज़रा सी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और अगले क्लास के और पिछले क्लास के और आपके क्लास के सभी चैप्टर के EXERCISE इस चैनल पर हैं और आते रहेंगे, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आई या कोई समस्या है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहें, अपना ख्याल रखें। Thank you, bye bye.